आपके हिसाब से वो अवतार अवतरित हो चुके हैं ऑलरेडी?
बिल्कुल अवतरित हो चुके हैं। कलयुग समाप्त हो चुका है, सतयुग आ चुका है, सतयुग का प्रथम पड़ाव है, कलयुग अपनी अंतिम साँसें गिन रहा
हम्म। एक तो ये बताओ आप वो किस चीज़ का वेट हो रहा है, क्या उनकी ट्रेनिंग चल रही है अभी?
है। वेट हो रहा है सनातनियों को इकट्ठा करने की, क्योंकि अभी हम सनातनी लोग इकट्ठे नहीं हैं।
अच्छा, तो अभी और आगे क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है bhavishya malika में कि क्या होने वाला है?
अभी बहुत कष्टकारी चीजें आने वाली हैं, बहुत भूकंप आने वाले हैं, जब और भी महा महारी महामारियाँ आने वाली हैं, थर्ड वर्ल्ड वॉर भी आने वाला है।
हम्म। अच्छा,
और इसी तरीके से लोगों का विनाश हुआ, जो विधर्मी लोग हैं, जो मलेच्छ लोग हैं, उन लोगों का विनाश होगा।
तो ये bhavishya malika में लिखा हुआ है।
bhavishya malika में लिखा।
तो bhavishya malika में जितनी भी अभी तक क्या कहते हैं कुछ भविष्यवाणियाँ लिखी हुई हैं वो सच हुई हैं अभी तक?
बिल्कुल। bhavishya malika क्या है मैं
और कितना कितना पुराना है ये भी बता दीजिए।
हाँ, ये मैं आपको बताती हूँ। रामायण हर वक्त चलती रहती है, महाभारत हर वक्त चलता रहता है। Kalki Avatar ये कलयुग खत्म होने के बाद ही आया है। सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है। सुभाष चंद्र बोस जीवित हैं, मरे नहीं हैं।
को हम सबने बचपन में सुना है कि यार घोर कलयुग चल रहा है, अभी तो और ज़्यादा बुरा हाल होने वाला है। और वेदों में, हमारे पुराणों में कलयुग के बारे में बहुत डिटेल में लिखा गया है कि क्या होना है, क्या होगा और कैसे होगा। लिखा हुआ है कि भाई इंसान इंसान को खाएगा, यहाँ तक भी लिखा हुआ है कि हम लोग अपने ही लोगों को मार के खाना शुरू कर देंगे, यहाँ तक भी हालत ख़राब हो जाएगी। पर रिसेंट 10, 15, 20 साल में मैंने सुना एक bhavishya malika करके एक किताब है जिसमें कुछ और ही लिखा हुआ है, जिसमें थोड़ा सा अलग डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि कैसे कलयुग ख़त्म होगा, कब ख़त्म होगा, और उसके हिसाब से कलयुग बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है, बल्कि ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है और सतयुग अब शुरू होने वाला है। तो आज का जो हमारा पॉडकास्ट है सब कुछ इसी के बारे में है। बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। पूरा एपिसोड ज़रूर देखना। आप लोग एपिसोड पूरा देखते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो, सब्सक्राइब भी कर दिया करो, पहले ही बता रहा हूँ शुरू में। तो शुरू करते हैं। और आज हमारे साथ स्टूडियो में है Isha Raj. ईशा, कैसी हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ Tarun ji।
Thank you so much for coming. और bhavishya malika के ऊपर मेरा बहुत टाइम से मन था एक पॉडकास्ट करने का, पर मुझे कोई एक्सपर्ट मिल नहीं रहा था जो एग्जैक्टली जानता हो कि bhavishya malika में क्या लिखा है। तो ईशा, सबसे पहले तो अपने बारे में आप थोड़ा सा बता दो सो that हमारी ऑडियंस को पता चले कि आप क्या करते हो।
ठीक है, मैं Isha Raj और मैं spiritual healer और एक psychic medium हूँ।
रेकी हीलिंग, स्पिरिचुअल हीलिंग्स करती हूँ, लाइक रेकी, लामा फेरा, मैग्नीफाइड हीलिंग, एंजल थेरेपी, और एस्ट्रोलॉजर भी हूँ, टैरो कार्ड्स रीडर भी हूँ, और मैं एक psychic medium भी हूँ, और ऑरा रीड करके लोगों के बारे में बताना। आप लोगों ने क्लियरवॉइंट भी सुना होगा, कुछ वर्ड होता है, सुनाई दे, चीज़ें सुनाई देती हैं, समझ में आती हैं।
जिनको दिखाई देता है, I think सुनाई देता है।
मतलब किसी को भी, किसी से भी बात करके या सामने से मैं उसको जज कर लेती हूँ बहुत ईजिली, वाइब्स आ जाती हैं।
ओके। अच्छा।
तो मेरा ये पूरा है और मैं काफ़ी स्पिरिचुअल लाइफ में हूँ।
अच्छा।
तो ये मेरा एक लिमिटेड सा इंट्रोडक्शन है।
तो bhavishya malika से आपका इंट्रोडक्शन कब हुआ?
आपने मुझे बोला एक्सपर्ट, तो मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ। एक्सपर्ट सिर्फ ब्रह्मांड के नायक प्रभु ही हैं।
ओके।
मैं उनकी एक फॉलोअर हूँ, मैं उनकी भक्त हूँ। और bhavishya malika मेरी लाइफ में पिछले एक साल पहले आई।
अच्छा।
और मैं काफ़ी प्रभु भक्ति करती हूँ और मुझे हमेशा मन में ये रहता था कि पता नहीं कब प्रभु अवतरण होंगे, अवतरित होंगे, धरती पे आएंगे, मैं उस ज़िंदगी में रहूँगी ही नहीं, मैं अपनी आंखों से कैसे देखूंगी प्रभु को।
ओके।
हमेशा मैंने इमेजिन किया था प्रभु को, भगवान को, विष्णु जी को कि ऐसे होंगे वैसे होंगे, मैं तो देख ही नहीं पाऊंगी। तो एक दिन मुझे ना एक स्वप्न आता है, सपना। अ, मैं हमेशा मंत्र जप करती हूँ कृष्ण भगवान का, हरे राम हरे कृष्ण मंत्र। और एक यही रात में सोते टाइम भी, तो एक बारी मुझे ऐसे स्वप्न आया कि भगवान विष्णु शेष नहीं, अ, शेषनाग पे बैठे हुए हैं अपनी शैया पे, और माता लक्ष्मी जैसे हमको विजुलाइज करते हैं। और उन्होंने मुझे बोला कि मैं आ गया हूँ, मुझे ढूंढ।
मैं आ गया हूँ, मुझे ढूंढ लो।
जी।
अच्छा।
मैं जैसे सपना होता है, मैं भी सपना समझ के भूल गई। मुझे लगा कि सपना है, आ गया होगा। मैं मंत्र जप करती हूँ, भजन सुन के सोती हूँ, तो सबकॉन्शियस माइंड में वही होता है जो हम एंड में सोते टाइम सुनते देखते हैं।
मेरे सपनों में तो हमेशा भूत मेरे पीछे भाग रहे होते हैं।
तो इसका मतलब हॉरर मूवीज देखते होंगे वो।
मुझे हॉरर, मैं बिल्कुल नहीं देखता हॉरर मूवीज, इसी वजह से नहीं देखता कि फिर मुझे सपने आएंगे।
उसके बाद अचानक इंस्टाग्राम रील्स देख रही थी, मुझे bhavishya malika की एक रील दिखाई दी और मैंने वो अकाउंट फॉलो कर लिया।
अच्छा।
और उसके बाद काफ़ी रील्स देखने लगे, क्यूरोसिटी जग गई कि क्या है bhavishya malika. उसमें था कि प्रभु कल्कि आएंगे और ऐसे ऐसे महामारियां आएंगी, ये सब होगा। तो आउट ऑफ क्यूरोसिटी मैंने उसको लाइक कर लिया, रील्स देखती रही, इग्नोर कर दिया। फिर एक बार और मुझे सपना आया कि बुक खुली है, गोल्डन लाइट उसमें से निकली है और कल्कि भगवान श्वेत घोड़े पे, श्वेत अश्व पे सवार हैं और कह रहे अब तो ढूंढ लो, मैं आ गया।
अच्छा।
अच्छा।
लिटरली यही वर्ड्स थे उनके। फिर मुझे लगा ये क्या सपने में आ रहे हैं, क्या हो रहा है मेरे साथ, पता नहीं क्यों ऐसे हो रहा है। फिर उस चीज़ को मैं भूल गई।
अच्छा।
फिर मैं ऐसे स्क्रॉल करती रही, फिर उसके बारे में और मुझे नॉलेज मिली इंस्टाग्राम के थ्रू। यूट्यूब में भी काफ़ी मैंने bhavishya malika के बारे में देख ढूंढा, देखा और मुझे एक वीडियो दिखाई दिया पंडित काशीनाथ मिश्र का। आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, उनका अकाउंट, और उसमें मुझ कुछ नंबर्स लिखे हुए थे और बताया हुआ था कि इस नंबर पे कॉल करिए, हम आपको जानकारी देंगे bhavishya malika के बारे में।
bhavishya malika के।
तो प्रभु भक्त, अब प्रभु भक्त क्या होता है, प्रभु को ढूंढता रहता है, कहीं से भी मिल जाए, कहीं से भी मैं ऐसी भक्ति करूँ कि मैं प्रभु को पा सकूँ, मैं प्रभु को देख सकूँ।
हम्म।
तो आउट ऑफ क्यूरोसिटी मैंने उस पर कनेक्ट किया, कांटेक्ट किया और मुझे पता चला कि आप, मुझे बस ये बताया गया सत्संग होता है, आप सत्संग ज्वाइन करिए। तो मैंने सत्संग ज्वाइन कर लिया, ऑनलाइन टेलीग्राम पे सत्संग होता है डेली, तो मैंने ज्वाइन किया।
अच्छा।
उसके बाद धीरे धीरे इस धारा में सत्संग में आगे बढ़ती गई और फिर मुझे पता चला कि कलयुग समाप्त हो चुका है, सतयुग आ चुका है, सतयुग का प्रथम पड़ाव है, कलयुग अपनी अंतिम साँसें गिन रहा है।
हम्म। अच्छा, तो ये bhavishya malika में लिखा हुआ है
bhavishya malika में लिखा हुआ है जी।
कि सतयुग का अंत हो चुका है। तो bhavishya malika में जितनी भी अभी तक क्या कहते हैं कुछ भविष्यवाणियां लिखी हुई हैं वो सच हुई हैं अभी तक?
बिल्कुल। bhavishya malika क्या है
और कितना कितना पुराना है ये भी बता दीजिए।
हाँ, ये मैं आपको बताती हूँ। त्रेता युग में वाल्मीकि जी ने रामायण का रा, रचना किया।
हम्म।
ब्रह्मा जी के निर्देश से नारद मुनि ने उनको बोला और उन्होंने श्री राम जी के पैदा होने से पहले सारी घटनाओं का वर्णन किया कि प्रभु अवतरित होंगे, धर्म संस्थापना करेंगे।
हम्म।
उसके बाद द्वापर युग में वेदव्यास जी ने पूरी महाभारत लिख डाली और ये बताया कि कृष्ण भगवान अवतरित होंगे और दुष्टों का नाश करेंगे, धर्म संस्थापना करेंगे।
हम्म। हम्म।
कलयुग में क्या? कलयुग में कौन सा ग्रंथ? कलयुग में है भविष्यवाणी की है bhavishya malika. अब ये bhavishya malika के रचयिता कौन है, किसने लिखी है?
हम्म।
bhavishya malika के रचयिताओं को पंच सखा कहा जाता है, जो भगवान के, भगवान कृष्ण के संगी साथी थे, पांच दोस्त द्वापर युग में, वो अवतरित हुए पंच सखाओं के नाम से।
हम्म।
संत अच्युतानंद दास, संत बलराम दास, संत जगन्नाथ दास, संत शिशुवानंद दास और जसवंत दास।
ओके। ओके।
जब श्री चैतन्य महाप्रभु कलयुग में प्रकट हुए थे, जिन्होंने हरे कृष्ण हरे राम का मंत्र की किया, स्थापना की, जब पूरी दुनिया में सत्संग क्या होता है, संकीर्तन क्या होता है वो बताया, उनके शिष्य थे ये पांच पंच सखा।
हम्म। ओके।
और जगन्नाथ प्रभु की महावाणी है ये bhavishya malika, जो 600 वर्ष पूर्व लिखी जा चुकी है।
अच्छा।
इन पंच सखाओं ने एक लाख पिचासी हजार, one lakh eighty five thousand ग्रंथों की रचना की, जिन ग्रंथों की लड़ियों को मालिका कहते हैं, और वही है bhavishya malika.
ओके।
जैसे पंचांग में अमावस्या के बारे में जिक्र है और पूर्णिमा के बारे में जिक्र है, और वो कभी झूठे नहीं होते, वो हमेशा पंचांग के अकॉर्डिंग चलते हैं। वैसे ही bhavishya malika की वाणी कभी भी झूठी नहीं है, वो सत्य है। bhavishya malika में लिखा जा चुका था भारत पे मुगलों का आक्रमण के बारे में, संविधान कब बनेगा, आज़ादी भारत को कब मिलेगी, गांधी जी के बारे में, सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में, यहाँ तक कि 600 साल पूर्व ही क्रिकेट के बारे में भी बता दिया गया था कि ये क्रिकेट एक खेल हो।
अच्छा। अच्छा, ये उसमें लिखा हुआ है?
महामारियां, जितनी महामारियां आएंगी, कोरोना आई, अभी इससे और भीषण महामारियां आने वाली हैं, वो सारी महामारियों के बारे में लिखा हुआ है।
अच्छा। ओके।
धर्म संस्थापना कैसे की जाएगी वो लिखा हुआ है। और मेन अट्रैक्शन पॉइंट क्या है, प्रभु कल्कि का अवतरण, वो लिखा हुआ है कि प्रभु कल्कि कहाँ अवतरित होंगे, भक्तों का कैसे एकत्रीकरण होगा, कैसे सुधर्मा महामहासंघ बनाई जाएगी।
हम्म।
भागवत पुराण में लिखा हुआ है श्री कृष्ण भगवान ने एक सभा का ऑर्गेनाइज किया था, सुधर्मा महामहासंघ, जिसमें सारे देवी देवता लोग एकत्रित होते थे और धर्म संस्थापना कैसे की जाएगी उसके बारे में विचार किया जाता था।
हम्म।
तो इस युग में भी सुधर्मा महामहासंघ का गठन हो चुका है। सोलह मंडल जो हैं पूरे विश्व में भगवान के सोलह मंडल बन चुके हैं, उसमें बहुत सारे भक्त लोग एकत्रित हैं और यही मिलके धर्म संस्थापना की जाएगी, करेंगे।
अच्छा।
तो ये सारा कुछ वर्णन bhavishya malika में भी है।
ओके। तो Kalki Avatar हो चुका है?
जी, कल्कि अवतार,
पर कल्कि अवतार तो Kalyug के एंड में होना था।
Kalyug खत्म हो चुका है।
अच्छा, Kalyug खत्म हो चुका है।
मैं जी, मैं इसका तर्क आपको दे सकती हूँ।
मेरे को उससे पहले, क्योंकि मैं देखो मैं वैदिक उसके हिसाब से चलते हैं, ठीक है।
जी,
हमारे वेदों में Kalyug की ड्यूरेशन आई थिंक चार लाख पैंतीस हज़ार बत्तीस हज़ार साल बताई गई है।
बत्तीस हजार। जी जी,
और अकॉर्डिंग टू वैदिक पीरियड अगर मैं देखूं तो उसमें अभी से पाँच हज़ार साल
five thousand one hundred thirty.
थ्री हंड्रेड ऐसा कुछ ऐसा टाइम अभी निकला है। तो अभी भी बहुत सारे लाखों साल बचे हुए हैं।
बिल्कुल भी नहीं,
तो ये ये मिसकैलकुलेशन कैसे कर दिया हमारे ऋषि मुनि ने?
ये मिसकैलकुलेशन नहीं है, ये बिल्कुल मिसकैलकुलेशन नहीं है।
अच्छा। ओके।
ऐसे क्यों हुआ मैं आपको बताती हूँ। वैदिक ज्योतिष के हिसाब से हर मानव की जो उम्र है वो 120 साल है।
हाँ। हाँ।
जब हम ज्योतिष में गणनाएं करते हैं, उम्र निकालते हैं, लॉन्जिटिविटी निकालते हैं, तो ग्रंथों में दिया गया है 120 वर्ष।
हाँ। हम्म।
लेकिन हम इंसान लोग 120 वर्ष नहीं जीते हैं।
हम्म, सत्तर अस्सी मैक्सिमम।
अब तो 60 हो गई है, पचास सत्तर लगा लीजिए आप।
सत्तर लगा लो।
भगवान ने 120 लिख के दी थी, 70 क्यों है?
हम्म।
पाप कर्मों की वजह से।
अच्छा।
हमारे पास के कर्म होते हैं, पूर्व जन्म के कर्म होते हैं, प्रेजेंट में हमारे जो कर्म होते हैं उसके अकॉर्डिंग हमारी आयु का क्षय होता है, मतलब आयु खत्म होती रहती।
हाँ।
इसी तरह कलयुग है, कलयुग में कितने पाप हो रहे हैं, भाई भाई को मार रहा है, रेप्स हो रहे हैं, लोग मार के खा जाते हैं।
हम्म। हम्म।
आपने सुना होगा ना, मुस्लिम निठारी हुआ था और कौन सा एक मुस्लिम लवर्स का हुआ था बीच, अभी भी कितना सुनने को मिल रहा है।
निठारी, निठारी का। हाँ। पर ये कलयुग पहली बार तो आ नहीं रहा।
हाँ,
कलयुग तो पहले भी आ चुका है, पहले भी ख़त्म हो चुका है, पहले भी चार लाख पैंतीस हज़ार साल का ही था, चार लाख बत्तीस हज़ार साल का था अगर टू बी वेरी एक्यूरेट।
पहले भी आ पहले भी बत्तीस।
तो फिर इस बार ऐसा स्पेशल क्यों है कि इस बार पाँच हज़ार साल में ख़त्म हो रहा है?
हमारा जो ग्रंथ है श्रीमद् भागवत महापुराण, जितने भी कथावाचक हैं कभी भी ये नहीं बताते हैं कि चार लाख बत्तीस हजार लिखा हुआ है पर अब कलयुग खत्म हो गया है, कभी नहीं बताते हैं।
हम्म।
इसका रीज़न है क्यों नहीं बताते हैं, ये नहीं पता क्यों नहीं बताते, पर कॉमन सेंस है जो मैं भी आपको बताती हूँ। श्रीमद् भागवत महापुराण में एक छोटी सी कथा है। नारद मुनि जी जो है श्री कृष्ण को कहते हैं कि प्रभु अब तो आप जा रहे हैं, अब तो कलयुग आ चुका है। श्री कृष्ण के जाते जाते कलयुग आ चुका था और 1200 साल जी चुका था।
हम्म।
तो नारद जी कहते हैं मैं एक बार पृथ्वी का भ्रमण करके आता हूँ और देखता हूँ कि कलयुग का क्या हाल है। तो वो देखते हैं, बहुत भ्रमण करते हैं, हर जगह जाते हैं, जगह जगह, और फिर वृंदावन पहुंचते हैं। वृंदावन में देखते हैं एक सुंदर सी नव युवक युवती होती, एकदम यंग, बैठी रो रही होती है, उसके गोद में दो बूढ़े लोग लेटे होते हैं। वो बोलते हैं नारद जी कि माता आप क्यों रो रही हैं और ये दोनों कौन हैं? कहते ये दोनों मेरे बच्चे हैं और मेरे बच्चों की इतनी बुरी हालत है। तो बोलते हैं आप कौन हैं? कहती हैं मैं भक्ति हूँ और ये जो बच्चे हैं ना वो ज्ञान और वैराग्य है।
अच्छा।
भक्ति ही अगर जागृत होगी किसी के अंदर तभी ज्ञान और वैराग्य जो है वो जिंदा रहेंगे।
हम्म।
भक्ति खत्म तो ज्ञान और वैराग्य भी बूढ़े हो जाएंगे।
ओके।
तो नारद जी कहते हैं ऐसा कैसे हो सकता है, वृंदावन का ये हाल कैसे हो सकता है। बहुत दुखी होते हैं, बहुत दुखी होते हैं। और नारद जी कहते हैं ये कलयुग की दारुण अवस्था है।
ओके।
दारुण अवस्था मतलब यंग, मध्य में।
अच्छा।
तो उस टाइम पहले जब कलयुग दारुण अवस्था में था, मध्य अवस्था में था, तो अब कलयुग बच्चा कैसे हो सकता है?
हम्म।
ये कॉमन सेंस है। वहां से पता चल जाता है कि उस टाइम पे कलयुग जब चरम सीमा पे था, जब ज्ञान और वैराग्य की इतनी बुरी हालत हो गई थी, तो अब आते आते कलयुग बच्चा कैसे?
हम्म।
कलयुग तो मर रहा है, खत्म हो रहा है। तो जैसे मैंने पहले आपको बताया था ऑफ द कैमरा कि दिया जब जलते जल बुझते बुझते एकदम फफक के जलता है ना, उसी तरह कलयुग का हाल है।
हम्म।
कलयुग एकदम खत्म हो चुका है, मर चुका है और मरते मरते वो एकदम अपनी पीक पर है।
ओके।
तो सतयुग का आगमन हो चुका है, कलयुग जा रहा
अच्छा, मुझे एक चीज़ और बताना ईशा कि ये पहला कलयुग नहीं है, ये हमारा आई थिंक अट्ठाईसवां महायुग चल रहा है, है ना?
नहीं। हाँ जी।
तो इससे पहले सत्ताईस कलयुग निकल चुके हैं।
हाँ, मल्टीवर्स है ना ब्रह्मांड, तो ब्रह्मांड में डेली रामायण होती है, डेली महाभारत होता है।
हाँ, तो हमारे सत्ताईस महायुग निकल चुके हैं, है ना?
हम्म।
तो कल्कि अवतार इससे पहले भी हुआ है
ग्रंथों में, हाँ हर वक्त होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया है कि रामायण हर वक्त चलती रहती है, महाभारत हर वक्त चलता रहता है, कल्कि अवतार ये कलयुग खत्म होने के बाद ही आया है।
अच्छा, क्योंकि मैंने कहीं पढ़ा था, मुझे बल्कि मुझे एक बहुत ज्ञानी व्यक्ति ने मुझे बताया था कि श्री राम जो राम अवतार थे वो चौबीसवें महायुग में हुए थे, ठीक है।
हम्म।
अभी हम अट्ठाईसवें महायुग में चल रहे हैं, इसके बीच में तीन महायुग निकल चुके हैं, उसमें कोई विष्णु अवतार नहीं हुआ है, ना राम कृष्ण, ना ही कोई और, जबकि हर एक महायुग में अवतार होना चाहिए।
हम्म। ये मैं पहली बार सुन रही हूँ। तो
ये आप पढ़िएगा, इसमें ये है।
ओके, ये मैं फर्स्ट टाइम सुन रही हूँ, क्योंकि ये ज़रूर मुझे पता है कि हम मल्टीवर्स यूनिवर्स है, हम जैसे लोग किसी और यूनिवर्स में भी हैं
हम्म, नहीं वो तो मैं भी मैंने भी सुना हुआ।
ना। तो काकभूषणी जी थे ना जिन्होंने रामायण, तो वो हर वर्ष में रामायण देखते हैं, तो हर जगह अवतार होते हैं। तो ये मैं फर्स्ट टाइम सुन रही हूँ कि अवतार नहीं हुआ।
क्योंकि मैंने कहीं पर भी ये नहीं पढ़ा कि जैसे राम अवतार, राम जी की भी कहानी है कि भाई उन्होंने वो अंगूठी डाली थी तो वो हनुमान जी उसके पीछे गए थे, जब उनका देह छोड़ने का समय हुआ था तो उसमें गए थे वो पाताल में, कि क्योंकि वो राम जी को जाने नहीं दे रहे थे, देह छोड़ने नहीं दे रहे थे कि मृत्यु उनके पास नहीं आ सकती जब तक हनुमान जी हैं।
हम्म। हाँ, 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 जी। जी।
तो वो हनुमान जी फॉलो करके पाताल में गए, वहाँ पे वासुकी से मिले, तो उन्होंने बोला कि भाई मेरे प्रभु राम की अंगूठी यहाँ आई है, वो मुझे लौटा दीजिए तो मैं वापस लेके चला जाऊँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने उसको दिखाया, हनुमान जी को दिखाया कि भाई ये लाखों अंगूठियाँ पड़ी हैं, इसमें से जो तुम्हारे राम की है वो उठा लो।
हाँ जी,
तो मतलब इतनी बार रामायण ऑलरेडी हो चुकी, ठीक है।
हो चुकी है, अभी भी कहीं किसी भी यूनिवर्स में होती होगी।
हाँ, तो वैसे ही महाभारत भी हो चुकी है, लेकिन कल्कि अवतार के बारे में कभी ऐसा बताया नहीं है कि वो पहले हो चुका है।
इसलिए नहीं बताया गया क्योंकि एकमात्र bhavishya malika ही है जिसमें कल्कि अवतार जी की सारी की सारी बातें लिखी हुई हैं।
अच्छा।
और ये महाप्रभु जगन्नाथ ने ही निर्देश दिया था कि जब कलयुग खत्म हो रहा होगा, जब एकदम अपनी अंतिम सांसें गिन रहा होगा, तभी लोगों को ये, लोगों तक ये ग्रंथ पहुंचेगा, लोग इसको जानेंगे, समझेंगे, और जो प्रभु के भक्त हैं वही प्रभु को समझ पाएंगे, वही प्रभु को जान पाएंगे, और लोग नहीं जान पाएंगे।
और लोग नहीं जान पाएंगे। तो कल्कि अवतार हो चुके हैं।
हाँ जी, बिल्कुल हो चुके हैं, और हर कोई उनके दर्शन भी कर सकता है, लेकिन उनके दर्शन करने का रूल्स और रेगुलेशंस है।
अच्छा। अच्छा।
कोई भी पापी इंसान, व्यभिचारी इंसान जो व्यसन में रहता है वो कभी प्रभु के दर्शन नहीं कर सकता।
अच्छा, मतलब ऑलमोस्ट 99% लोग नहीं कर पाएंगे।
देखिए अब ऐसा है कि अब प्रभु कल्कि इसीलिए आए ना कि धर्म संस्थापना करने, कि आप अपने अंदर के धर्म को जगाइए, धर्म में रहिए, तो प्रभु तो उन्हीं को दिखेंगे जो धर्म में रहेंगे।
अच्छा। हम्म। तो अभी और आगे क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है bhavishya malika में कि क्या होने वाला है?
देखिए मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं बस प्रभु की भक्त हूँ, जो जितना मैं प्रभु को जान समझ सकी हूँ, bhavishya malika की धारा से जुड़ी हुई हूँ, जितना मैं जानती हूँ।
हम्म।
अभी बहुत कष्टकारी चीज़ें आने वाली हैं, बहुत भूकंप आने वाले हैं, जब और भी महा महारी महामारियाँ आने वाली हैं, थर्ड वर्ल्ड वॉर भी आने वाला है।
अच्छा।
और इसी तरीके से लोगों का विनाश हुआ, जो विधर्मी लोग हैं, जो मलेच्छ लोग हैं, उन लोगों का विनाश होगा और प्रभु अपनी धर्म संस्थापना करें।
तो थर्ड वर्ल्ड वॉर कब शुरू हो जाएगी अकॉर्डिंग टू bhavishya malika?
गणनाएं जो हैं वो कभी भी बदल सकती हैं, क्योंकि गणनाएं गणनाएं हैं, लेकिन ये ज़रूर है कि जब शनि मीन का योग होगा, शनि मीन का योग 2025 में होने वाला है, मतलब शनि देव जो है जब मीन राशि में गोचर करेंगे, उसके बाद विनाश लीला और और ज़्यादा हो जाएगी।
अच्छा। गुस्सा करेगी।
विनाश लीला अभी भी चल रही है।
अच्छा।
आप डेली न्यूज़ सुनते होंगे ना कि यहाँ वॉर हो रही है, यहाँ भूकंप आ गया है, यहाँ बाढ़ आ गई है। जानवर लोग भी एंट्री कर रहे हैं अर्बन एरियाज में, ये भी आपने न्यूज़ सुनी होगी। भेड़िया आ गया, आदमखोर जानवर आ गया, शेर आ गया, कोई आ गया। तो एक ये सब bhavishya malika में लिखा हुआ है। bhavishya malika में ये लिखा हुआ है कि जब कलयुग का अंत हो रहा होगा, जानवर लोग जो है, खूंखार जानवर लोग अपना स्थान को छोड़ के अर्बन एरिया में आ जाएंगे, और वो हो रहा है।
तो कल्कि अवतार आप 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 मिले हुए हैं?
मैं प्रभु के दर्शन कर चुकी हूँ जी।
अच्छा, तो फिर वो अपने फुल फॉर्म में और अपने उसमें क्यों हम लोग अभी भी इतने कष्ट में झेल रहे हैं जब विष्णु अवतार हो चुका है?
कष्ट इसलिए है क्योंकि देखिए भगवान कभी कष्ट नहीं देते हैं।
हाँ।
आज तक भगवान ने कभी किसी को कष्ट नहीं दिया है।
अच्छा।
हम जब पैदा होते हैं तो हमें विल पावर दी जाती है, हमें फ्री विल दी जाती है। हम अपनी फ्री विल के अकॉर्डिंग कर्म करते हैं और प्रभु उसका फल देते हैं। प्रभु ने कभी किसी को कष्ट नहीं दिया है, प्रभु कभी किसी को कष्ट नहीं दे सकते।
तो 2025 आप कह रहे हो, ये तो नेक्स्ट ईयर ही है।
हाँ, बस कितना महीना रहेगा, तीन चार महीने।
अच्छा, तो मतलब हम लोग अपनी जीवन में सतयुग देख पाएंगे?
बिल्कुल देख पाएंगे अगर आप सतयुग की Satyugi मानव बनने के काबिल हुए तो।
अच्छा।
और Satyugi मानव कैसे बनेंगे?
हाँ, ये ये भी बता दीजिए ताकि हम लोग अपना चेंज करें।
बिल्कुल, सबसे पहले कि जो भी आप कार्य कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, कोई बिजनेस कर रहे हैं, करते रहिए, उसमें आप धर्म को ऐड कर दीजिए। धर्म को कैसे ऐड करेंगे? ज़रूरी नहीं है कि पूजा पाठ ही करते रहिए, मंदिर जाइए, पूजा पाठ करिए, लाखों जप करिए।
हम्म।
मन में अच्छे भाव रखिए दूसरे के प्रति, सात्विक बनिए, नॉन वेज छोड़ दीजिए, अल्कोहल या किसी भी तरह का इंटॉक्सिकेशन जो होता है वो छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि हम जब वो चीज़ खाते हैं तो हमारी जो आत्मा है वो सात्विक नहीं रह पाती है।
हम्म। अच्छा, वो छोड़ दीजिए। हम्म।
अपनी आत्मा को शुद्ध करने के लिए, सात्विक रहने के लिए शुद्ध शाकाहारी होना पड़ेगा। उसके बाद त्रिकाल संध्या होती है।
हम्म।
त्रिकाल संध्या क्या होती है? त्रिकाल संध्या होती है दिन में तीन बार प्रभु को ध्यान, प्रभु का ध्यान करना, प्रभु के बारे में सोचना, प्रभु के मंत्र जप करना।
हम्म।
और ये होता है सुबह ब्रह्म मुहूर्त, उसके बाद दोपहर बारह से एक बजे, उसके बाद शाम को पाँच से छः बजे के बीच।
अच्छा।
इसमें त्रिकाल संध्या क्यों करनी चाहिए? त्रिकाल संध्या में बहुत पावर होती है। अब इस कलयुग में हम मानव लोग जो है ना भूल चुके हैं, अपने अस्तित्व को भूल चुके हैं, अपने कॉन्शियस को भूल चुके हैं। हमें नहीं पता हम कौन हैं, हम क्या हैं, हम क्या कर रहे हैं, तो ये चीज़ें सब भूल चुके हैं। लेकिन हमारी जो त्रिकाल संध्या का कॉन्सेप्ट है ये बहुत पुराना है, हर युग में मानव किया करते थे। इसमें भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, आराधना की जाती है और इसी टाइम पे सारे देवी देवता भगवान विष्णु की पूजा करते हैं। इसमें भगवान विष्णु के सोलह नाम होते हैं, इसमें भगवान विष्णु की स्तुति होती है, भगवान विष्णु के दस अवतार जो हैं उनका वर्णन है, उसका श्लोक होता है और माता दुर्गा माधव की स्तुति होती है।
अच्छा।
त्रिकाल संध्या करने से हमारे अंदर बहुत डेवलपमेंट होती है, हम सात्विक हो जाते हैं, हम किसी के लिए दुराचार हम नहीं करते हैं, हमारे अंदर किसी के लिए दुर्भावना नहीं होती है। एक ब्रह्म, एक भगवान को कौन देख सकता है? भगवान को वही देख सकता है, समझ सकता है जिसकी आत्मा पूरी तरीके से शुद्ध। और श्रीमद् भागवत महापुराण का पठन, हम में से कलयुग में कितने लोग हैं जो श्रीमद् भागवत पढ़ते हैं? भागवत गीता अलग है, भगवत गीता अलग है, भागवत पुराण अलग है। भगवत गीता में क्या होता है कि श्री कृष्ण जी जो है इंसान को रूल्स एंड रेगुलेशन बताते हैं कि इस तरीके से कार्य करो।
हम्म।
और श्रीमद् भागवत महापुराण में भगवान की लीलाओं का वर्णन है। भगवान के चौ-, चौबीस अवतार हैं भगवान के, चौबीस अवतारों का वर्णन है भगवान का।
हम्म।
दस अवतार हम सब जानते हैं, लेकिन चौबीस अवतार हैं, छोटे-छोटे और अवतार भगवान के।
अच्छा, माइनर अवतार है।
हाँ, हर जहाँ, क्योंकि हर जगह प्रभु हैं तो हर जगह प्रभु अवतार लेते हैं, तो 24 अवतारों का वर्णन है। और ये सारी चीज़ें श्रीमद् भागवत महापुराण में है। इंसान को किस तरीके से रहना चाहिए, भगवान की क्या, भगवान के अंदर क्या क्या है, पहाड़, पेड़ पौधे, जीव जंतु सब भगवान के अंदर है। तो ये श्रीमद् भागवत।
तो आप कह रहे हो कि हमें नॉन वेज छोड़नी पड़ेगी और अ, शराब बिल्कुल
हम्म, शराब, जुआ, ड्रग्स,
ये सब कुछ छोड़ना पड़ेगा।
ये सब छोड़ना पड़ेगा। और उल्टी सीधी चीजें कि लड़की को देखी सीटी मार दी, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर लिया,
अच्छा। अच्छा।
ये सब।
पर लेकिन अ, जैसे खूब जैसे किसी खूबसूरत लड़की को देखना, वो तो श्री कृष्ण की भी इतनी गोपियां थी।
श्री कृष्ण की गोपियां पता है क्या है, श्री ये ना बहुत मिसकंसेप्शन है, लोग श्री कृष्ण क्या है वो नहीं जानते।
हाँ।
श्री कृष्ण को लोगों ने रोमांटिसाइज कर दिया।
अब जैसे श्री कृष्ण के बारे में भी कि अगर मैं वैसे I am really sorry, मैं किसी की भावना को हर्ट नहीं करना चाहता, पर जो जनरल पब्लिक में पता है कि श्री कृष्ण जब लीला करते थे तो वो गोपियां नहा रही होती थी तो उनके कपड़े लेके भाग जाते थे।
अब इसका रीजन है, आज श्री यही तो बोल रही हूँ ना कि श्रीमद् भागवत महापुराण पढ़िए तब पता चलेगा श्री कृष्ण कौन है।
हम्म।
श्री कृष्ण ने वो लीला की थी, गोपियों के वस्त्र उन्होंने क्यों चुराए थे?
अच्छा। क्यों?
ये नहीं चुराए थे फ्लर्ट कर रहे थे, नहाते हुए देख रहे थे, ऐसा नहीं है। भगवान और इंसान के बीच कोई पर्दा नहीं होना चाहिए।
अच्छा।
वो समझाना चाह रहे थे, भगवान से कोई पर्दा नहीं। भगवान वो समझाना चाह रहे थे, वो लीला करना चाह रहे थे। भगवान के लिए नर नारी कोई नहीं। गोपियों, गोपी क्या होती है ना कि अ, लोग ये समझते हैं वृंदावन की कितनी रील्स देखी हैं, लहंगे पहन लिया, तैयार हो गए, नाच रहे हैं कि हम गोपी हैं। गोपी कोई नर नारी नहीं है, गोपी एक भाव है।
अच्छा, वो लड़का भी हो सकता है, लड़की भी।
लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है, वो गोपी भाव है। और गोपी जो है ना, कोई उनकी गर्लफ्रेंड्स नहीं थी।
हम्म।
गोपियां पुराने पुराने जन्मों की उनकी भक्त रही थी, जो भगवान के साथ रहने का उनको मौका मिला उनकी तपस्या के बाद।
हम्म। तो जैसे और एक और जैसे कॉन्सेप्ट था हमारे जो पुराने राजा थे, इवन भगवान श्री राम के अ, वो जो जो क्या नाम था उनका, दशरथ, दशरथ जी की भी चार बीवियां थी, वो तो त्रेता युग में थे, है ना।
हम्म। हम्म।
अभी आप कह रहे हो कि हम दूसरी लड़की को देखें भी ना।
नहीं, ये नहीं कह रही देखे बिना, ये नहीं कह रही देखे बिना, तो ये कोई नजर से ना देखे, जो
बुरी नजर से ना देखें, लेकिन चार बीवियां रख सकते हैं।
हाँ जी, नहीं बिल्कुल नहीं, चार बीवियां क्यों रखेंगे आप?
तो उन्होंने भी तो रखी हुई थी त्रेता युग में।
वो युग डिफरेंट था और उनका कॉन्सेप्ट डिफरेंट था।
अब ओके।
जैसे ये बोला जाता है कि श्री कृष्ण जी की सोलह हजार पत्नियों थी,
रानियां कहा जाता है, है ना।
पर वो क्यों थी?
किसी
वो मैंने एक कहानी सुनी है कि वो कोई राक्षस उन लड़कियों को उठा के ले गया था, तो उन्होंने युद्ध करके उन लड़कियों को बचाया था, पर लेकिन कोई उनको अपनाना नहीं चाहता था बिकॉज वो इतने टाइम तक वहाँ रही थी, तो उन्होंने फिर उनको अपना नाम दिया था कि भाई आपको कोई नहीं अपनाता तो आप मेरे नाम से रहोगे।
अपना नाम दिया। जी।
ये मुझे कहानी पता है।
और पुराने टाइम पे ये होता था कि पॉलिटिकल रीजंस की वजह से भी लोग शादियां करते थे, अपने राज्य को बढ़ाने के लिए भी शादियां करते थे। तो वो डिफरेंट कल्चर था, डिफरेंट चीज़ें थी। पर जब श्री राम जी पैदा हुए, उन्होंने क्या शिक्षा दी मानव रूप में?
तो कृष्ण जी ने तो नहीं सुनी उनकी वो शिक्षा, वो तो बाद में आए, जबकि कृष्ण जी की खुद की दो या तीन बीवियां।
तो भगवान जी रूल्स तोड़ते हैं ना।
अच्छा, उन्हीं को अलाउड है, हमें अलाउड नहीं।
नहीं, ऐसा नहीं है, आगे मैं बताती हूँ क्यों। श्री राम जी जो थे उन्होंने मर्यादा पुरुषोत्तम थे, लेकिन श्री कृष्ण जी जो थे वो ये बताना चाहते थे कि प्रेम क्या होता है।
हाँ, मर्यादा पुरुषोत्तम थे। अच्छा।
प्रेम क्या होता है। आजकल लोग समझते हैं ना कि वो कितनी सुंदर है या वो कितना पैसे वाला है, मैं उससे शादी कर लेता हूँ या मैं उससे शादी कर लेती हूँ, और गिव एंड टेक होता है रिलेशनशिप में, लेकिन अनकंडीशनल लव सिखाया मैं श्री कृष्ण जी ने।
हम्म। अच्छा।
और लोग समझते हैं कि राधा जी उनकी गर्लफ्रेंड थी, ये था वो था, लेकिन श्री कृष्ण जी की ही फीमेल एनर्जी राधा जी, तो उन्होंने इस तरीके से शिक्षा दी लोगों को।
हम्म। राधा जी थी। आपने भागवत पढ़ी हुई है ऐसा?
हाँ जी, भागवत पढ़ी।
उसमें राधा जी का मेंशन है वैसे?
नहीं।
क्यों?
um, उसमें देखिए
अगर उनकी लीला के बारे में ही है और राधा
नहीं, राधा जी का मेंशन उसमें श्रीमद् भागवत महापुराण में नहीं है। बहुत सारी और ग्रंथ हैं उनमें है श्रीमद् भागवत पुराण।
जो पुस्तक सिर्फ भगवान की लीलाओं के लिए ही लिखी गई है, उसके अंदर राधा जी का मेंशन क्यों नहीं?
हम्म। लीला भगवान ने धर्म संस्थापना धर्म संस्थापना के लिए जो लीला की है वो श्रीमद् भागवत महापुराण में है।
हम्म।
रोमांटिक साइड भगवान का नहीं है।
अच्छा।
भगवान कैसे रोमांस कर सकते? कितने साल की उम्र में भगवान छोड़ के चले गए थे सब? सोलह साल की उम्र भी नहीं थी भगवान की जब भगवान ने सब कुछ छोड़ दिया था।
कितने?
तो भगवान क्या रोमांस करेंगे?
हम्म।
तो ये लोगों का मिसकंसेप्शन है कि भगवान रोमांटिक है, रोमांस करते हैं।
ओके। अच्छा, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये जो गोपियों के साथ जो लीला, जैसे अभी भी बोला जाता है कि वो अ, वृंदावन में जो निधि वन है, रात को वहाँ पे अ, रचाने आते हैं।
हम्म। हाँ, तो भगवान अपने भक्तों के साथ तो लीला करेंगे ना, भक्तों के साथ तो खेले कूदेंगे।
ओके। तो मुझे थोड़ा सा कल्कि अवतार के बारे में आप बताओ कि
क्या जानना है आपको?
आपके हिसाब से वो अवतार अवतरित हो चुके हैं ऑलरेडी,
बिल्कुल अवतरित हो चुके हैं।
तो अब वो एक तो ये बताओ आप, वो किस चीज़ का वेट हो रहा है, क्या उनकी ट्रेनिंग चल रही है अभी?
वेट हो रहा है सनातनियों को इकट्ठा करने की, क्योंकि अभी हम सनातनी लोग इकट्ठे नहीं हैं।
अच्छा।
हम हिंदू हिंदू ही एक दूसरे के खिलाफ। धर्म संस्थापना कैसे होगी जब तक हिंदू जगेगा नहीं? और हिंदू कब जगेगा? जब उसको अपने धर्म का ज्ञान होगा। धर्म का ज्ञान कब होगा? जब वो हमारे धार्मिक ग्रंथों को पढ़ेगा।
पर अगर वो सामने आ जाएंगे तो ज़्यादा जल्दी नहीं
ऐसे सामने आएंगे ही नहीं, ऐसे सामने आएंगे नहीं। मजाक है क्या, कोई भी भगवान सामने आके बोलेगा मैं भगवान?
नहीं, पर जैसे श्री राम ने सबको एकत्रित किया कि भाई ये रावण है, इसके अगेंस्ट हमें लड़ना है।
नहीं, श्री राम ने कभी ऐसा नहीं कहा।
नहीं नहीं, पर श्री राम ने क्या कहते हैं, अ, वो तो लिया ना।
श्री राम जी ने कभी किसी ने नहीं बोला कि वो भगवान है, ना कृष्ण भगवान ने कभी बोला कि मैं भगवान हूँ।
मैं वो नहीं कह रहा ऐसा, मैं ये पूछ रहा हूँ कि श्री राम ने फर्स्ट स्टेप लिया कि भाई हमें रावण के साथ युद्ध करना पड़ेगा,
हाँ, क्योंकि वो उनकी बीवी को, वाइफ को हर के लिए गए।
है ना। उन्होंने ही आर्मी जो को जोड़ा, चाहे वानर सेना हो या और भी जितनी भी सेना है जो उनके साथ जिन्होंने युद्ध में पार्ट लिया, उन्होंने एक तरीके से अ, खुद वॉर स्टार्ट करी, है ना।
हम्म। हम्म।
उसमें ऐसा नहीं था कि भाई वो वेट कर रहे थे कि अपने आप सेना जुड़ेगी और हम लोग क्या कहते हैं फिर रावण से लड़ाई करेंगे।
हम्म।
श्री कृष्ण ने भी जब महाभारत में, श्री कृष्ण आई थिंक अगर चाहते तो महाभारत नहीं होती।
वो चाहते थे महाभारत, वो यही करने के लिए आए थे।
हाँ वही मैं कह रहा हूँ, वो चाहते यही करने के लिए आए थे। तो कल्कि अवतार जो है वो तो जो हमारे ग्रंथों में लिखा हुआ है वो यही लिखा हुआ है ना कि सनातन को वापस उसी ऊंचाई पे ले जाने के लिए उनका अ, अ, अवतार होगा, है ना।
हम्म। जी। जी।
तो अब वेट किस चीज़ का है? अगर वो अवतरित हो चुके हैं
धर्म संस्थापना, धर्म संस्थापना तो कहाँ होगी?
तो कैसे होगी?
धर्म संस्थापना कैसे होगी? धर्म संस्थापना हम सनातनियों को इकट्ठा हो, इकट्ठा होंगे, एकत्रित होंगे, भक्त एकत्रित होंगे तब होगी। जब हर भक्त के हर घर में श्रीमद् भागवत महापुराण पढ़ी जाएगी, हर भक्त त्रिसंध्या करेगा, हर भक्त व्यभिचार से दूर रहेगा, हर एक इंसान, तभी हमारे अंदर ही तो धर्म संस्थापना है, हमारे अंदर ही तो धर्म है।
हम्म।
हम भूल चुके हैं कौन है।
तो ये कैसे आएगा, ये चेंज कैसे आएगा?
ये चेंज धीरे धीरे आएगा और चेंज आ रहा है जैसे।
पर आप तो कह रहे हो ना 2025 में तो वर्ल्ड वॉर ही शुरू हो जानी है।
हाँ, तो इसीलिए तो तेजी से प्रचार हो रहा है इसका। जितने लोग भक्त हैं वही जुड़ेंगे और वो और लोगों को भक्त और लोगों को मालिका के बारे में बताएंगे, भगवान के बारे में बताएंगे।
अच्छा। तो कितनी मोटी बुक है वैसे ये अ, bhavishya malika आपने?
वन लाख एटी फाइव थाउजेंड बड़े बड़े ग्रंथ हैं जिनको इकट्, जिनको इकट्ठा बोला जाता है मालिका। खाली एक बुक नहीं है, एक लाख पचासी हजार बुक।
अच्छा। तो सब में ऐसे ही भविष्यवाणियां लिखी हुई हैं?
हाँ, भविष्यवाणी लिखी हुई है। और ये जो भविष्य
कोई एक ऐसी मेजर भविष्यवाणी जो आपने पढ़ी हो जो सच हुई हो?
मुगल वाले, भारत का मुगल अ, मुगल पे आक्रमण, और इसके बाद मुगलों का भारत पे आक्रमण, और इसके बाद गांधी जी के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है।
अच्छा। मुगलों का भारत पे। अच्छा।
अ, सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है। सुभाष चंद्र बोस जीवित हैं, मरे नहीं हैं, जीवित हैं।
अच्छा, वो भी जीवित है अब तक?
और वो
वो कैसे जीवित है? मतलब वो तो कैसे चिरंजीवी तो है नहीं वो।
उनकी उनकी बॉडी कभी मिली नहीं है।
हाँ, वो तो मुझे मालूम है, बॉडी कभी नहीं मिली।
वो जीवित हैं और वो डेफिनेटली भारतीयों के साथ।
अच्छा चलो, अगर जैसे हम इसी के बारे में बात कर रहे हैं तो कल्कि अवतार के बारे में बोला जाता है कि जब वो अवतार लेंगे तो सातों चिरंजीवी जब युद्ध होगा, अच्छाई और बुराई का आखिरी युद्ध जब होगा तो सातों चिरंजीवी उनके क्या कहते हैं सपोर्ट में आएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
उसमें हनुमान जी भी हैं, कृपाचार्य हैं, द्रोणाचार्य हैं एंड अपना जो पहले विष्णु अवतार हैं फरसे वाले, क्या नाम है उनका, परशुराम जी हैं, और भी बलि हैं और अश्वत्थामा है।
हाँ जी, बिल्कुल, द्रोणाचार्य, परशुराम जी, बलि जी।
तो ये उनके साथ जुड़ गए हैं जो कल्कि अवतार हैं।
कुछ चीज़ें गुप्त भी हैं, पर हाँ कल्कि अवतार हैं तो सारे देवी देवता भी अवतरित हुए हैं।
अच्छा, तो अगर मैं अपना लाइफ चेंज करूं कि मैं नॉनवेज छोड़ दूं, मैं शराब पीना छोड़ दूं और जो मैं लड़कियों को गलत नज़रों से देखना छोड़ दूं और भागवत पढ़ने लगूं, तो क्या मैं उनसे जाके मिल सकता हूँ?
आपको संस्था के साथ जुड़ना होगा, डेली सत्संग करना होगा, ऑनलाइन सत्संग होता है।
अच्छा। अच्छा।
और फिर डेफिनेटली जब आपका प्रारब्ध खत्म हो जाएगा, शुद्ध हो जाएंगे, तब तब आप डेफिनेटली प्रभु से मिल सकते हैं।
अच्छा। ओके।
उनको अपनी आंखों से देख सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं, उनकी लीलाएं महसूस कर सकते हैं।
अच्छा, लोगों ने करी है उनकी लीलाएं महसूस?
करिए। और बहुत आप ये करना शुरू करिए त्रिकाल संध्या, एक हफ्ते दो हफ्ते महीने में ही प्रभु आपको स्वप्न में दर्शन दे देंगे।
हाँ। अच्छा,
ये मेरा दावा है।
आपके साथ हो चुका है ये?
हाँ।
तो ऐसा मुझे एक चीज़ बताओ आपकी अभी तो फिर भविष्य में क्या क्या होने वाला है, कैसे कैसे होगी आगे चीज़ें, वो भी तो लिखा हुआ होगा bhavishya malika में।
अभी ये मैं बता देती हूँ, काफ़ी लोगों को लगेगा कि मैं डरा रही हूँ या डरावनी चीज़ है।
हम्म।
द्वापर युग में चौंसठ योगनियाँ थीं, जो काली माता की योगनियाँ बोली जाती।
हम्म।
उन्होंने प्रभु को बोला था कि मैं मतलब दुश्मनों को ख़त्म करना है, मैं आपका साथ दूंगी, देंगे हम। तो प्रभु ने बोला था कि कलयुग में जब मैं अवतरित होऊंगा आप लोगों को आने का मौका मिलेगा और आप लोग उन लोगों को उन लोगों का सेवन करेंगी जो लोग भक्ति भी करते हैं और नॉनवेज भी खाते हैं,
अच्छा। अच्छा।
और उन्हीं के थ्रू जितनी भी महामारियां आ रही हैं वो सारी आएंगी महामारियां।
तो दुर्गा पूजा जब बंगाल में होती है वहाँ तो पंडाल में भी नॉनवेज चल रहा होता है।
ये बहुत कंट्रोवर्शियल चीज़ है, मत पूछिए। <laughs>
नहीं, पर ये सच तो है।
हाँ, ये सच है, लेकिन देखिए ये सबका अपना अलग अलग बिलीफ है और मैं किसी के बिलीफ और रिलीजन पे बोलना नहीं चाहती हूँ, लेकिन हमारे किसी भी ग्रंथ में नहीं लिखा है कि माँ को आप ये चीज़ अर्पण करिए या वो चीज़ अर्पण करिए।
हाँ। अच्छा।
मैं हर बिलीफ को रिस्पेक्ट करती हूँ, मैं किसी को ये नहीं बोल रही कि ये नहीं करना चाहिए।
बट ये कहीं लिखा नहीं।
ये ये यही सवाल जैसे हम लोग बैक स्टेज भी बात कर रहे थे, यही सवाल मैंने एक हमारे पास महानुभाव आए थे तो उनसे हमने पूछा था कि भाई ये हमारे ग्रंथों में तो कहीं नहीं लिखा हुआ कि भाई आप वो वो थोड़ा तंत्र विद्या करते हैं, मतलब जानते हैं तंत्र विद्या के बारे में और करते भी हैं, वो सात्विक तंत्र करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर उन्होंने ऑब्वियसली अगर आप सात्विक तंत्र कर रहे हो तो आप जान जाते हो धीरे धीरे, जैसे हमारा वाम वाम पंथ हो गया या दक्षिणी पंथ हो गया, दक्षिणी जो हमारा सात्विक हो गया, वाम वाम जो नेगेटिव नहीं बोलेंगे उसको, क्योंकि बहुत बड़े बड़े संत हमारे, अगर मैं बोलूँ तो जो परमहंस जो थे,
हम्म। हम्म। वाम हमारा ने, हाँ, नेगेटिव। काली माता का जो भी तंत्र है तो वो
हाँ, वो सब, और वो उन्होंने बहुत क्लियरली मुझे बताया कि भाई अगर आप सात्विक ग्रंथ पढ़ेंगे तो ऑब्वियसली आप पढ़ेंगे कि उसके अंदर नहीं नॉन वेज नहीं खाना चाहिए या ये नहीं करना चाहिए, शराब नहीं पीनी चाहिए। लेकिन अगर आप तांत्रिक ग्रंथ अगर आप पढ़ेंगे तो उसके अंदर इन चीज़ों की भी अलाउड है इन चीज़ों को करना, लेकिन वो तब कर सकते हो आप जब आप एक गुरु प्रथा से आते हैं, और दूसरा जब आप अ, पहले अपने अंदर के जो काम क्रोध और उसकी बलि देना होता है और उसके बाद आप वो उस रास्ते पे चलो तो आप साधना करके फिर देन आप गॉड से, भगवान से या उस एंटिटी से जुड़ सकते हो।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ये तो हमारे ग्रंथों में, अगर मैं सात्विक ग्रंथ ना पढ़ूं और तांत्रिक ग्रंथ पढ़ूं तो उसमें लिखा हुआ है, तो फिर इसको एक अ, वो क्यों बना दिया गया है पॉइंट कि नहीं ये सब जो चीज़ें करता होगा वो भगवान कल्कि से नहीं जुड़ पाएगा। जबकि अ, अगर मैं वैसे देखूं तो बहुत सारे अ, जो पहाड़ों में ब्राह्मण रहते हैं, ब्राह्मण रहते हैं, वो नॉनवेज खाते हैं।
हम्म।
अब वो मजबूरी में खाते हैं या कैसे खाते हैं ये मुझे इसके बारे में मैं कमेंट नहीं करूँगा। या अगर मैं अलास्का चला जाऊँ, वहाँ पे वेजिटेशन है ही नहीं, वहाँ पे उनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है कि वो नॉनवेज के अलावा कुछ और खाएं, ठीक है।
हम्म। हम्म।
या अगर आप अमेज़न के जंगलों में चले जाएंगे, जो वहाँ के आदिवासी हैं, उन, उन्होंने आज तक खेती सीखी ही नहीं है, तो उनके पास भी कोई ऑप्शन नहीं है। पर इस वजह से कि वो नॉनवेज खाते हैं वो भगवान कल्कि की आर्मी में नहीं जुड़ पाएंगे या वो उनका साथ नहीं दे पाएंगे, ये तो गलत नहीं होगा?
देखिए, जो आप तंत्र विद्या की बात कर रहे हैं ना, तो ये बहुत गिने चुने लोग तंत्र विद्या करते हैं।
हम्म।
पूरी जनता, पूरे मास, आप और मैं तो तंत्र विद्या नहीं करते।
तो अघोरी तो बहुत सारे हैं।
अघोर देखिए, उनका लिबरेशन पाने का दूसरा तरीका है, उस तरीके पे हर कोई तो नहीं चल सकता ना।
अच्छा।
अब मान लीजिए किसी ने ये तंत्र विद्या जो की जाती है उसमें बलि चढ़ाई जाती है काली माता को तंत्र विद्या करने के लिए, आम जनता क्यों कर रही है?
हाँ। तो आम जनता कौन कर रहा है?
अरे लोग पूजा करने जाते हैं, करते हैं।
मतलब
आप काली घाट पे जाइए, काली मंदिर, वहां पे लोग मन्नत मांगते हैं और बलि देते हैं।
अच्छा।
तो ये आम जनता क्यों दे रही है?
अच्छा।
भेड़ चाल क्यों बनाया हुआ है इसको, जो एक प्रॉपर अलग डिवीजन के लोग।
अगर आप उस तरीके से आ रहे हैं तो ही आप करें तो अलाउड है।
हाँ, अलाउड का तो मैं नहीं कह सकती क्योंकि मैं इतना तंत्र विद्या में मैं हूँ नहीं, मैं जानती नहीं हूँ।
तंत्र को नहीं जानते।
लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकती हूँ कि जो लोग तंत्र विद्या करते हैं उनका एक अलग तरीका है लिबरेशन पाने का, मोक्ष पाने का। जो लोग उस विद्या को नहीं करते हैं, जो नॉर्मल लोग हैं, वो इस चाल में क्यों हैं, वो एक्सक्यूज़ क्यों दे रहे हैं कि ये करता है तो मैं भी करूँगा?
हम्म।
वो तो ये सिंपल एक्सक्यूज़ हो गया।
चलो वो तो जो मज़े के लिए कर रहे हैं वो वो तो ऑब्वियसली गलत हो गए।
हम्म।
मैं तो उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो वाकई में इस ज़रिए से भगवान से जुड़ रहे हैं।
वो विद्या के बारे में मैं नहीं जानती, तो उस विद्या के बारे में मैं नहीं बोल सकती इतना कि तंत्र करने वाले कैसे भगवान से जुड़ते हैं।
अच्छा।
उनका जैसे शिव भगवान जी जो है, शिव भगवान का भी तंत्र किया जाता है तो अलग तरीके से लोग तांत्रिक विद्या, अघोरी लोग उनसे जुड़े हुए हैं।
हम्म। अगर दोनों ही प्रकार के तंत्र आए तो शिव से ही हैं।
हाँ, तो अघोरी लोग क्या करते हैं, अघोरी लोग इतना मैंने सुना हुआ है कि अ, मृत लोगों के खोपड़ी में खाते पीते हैं।
वो तो ल- मैंने ये भी सुना है कि वो लाश के ऊपर बैठ के खाते हैं।
हाँ, तो ये अलग उनकी तंत्र विद्या है, उन्होंने अपना अलग तरीका, अलग मार्ग चूज करके रखा है, वो हर लोगों के बस की बात नहीं है। उतना डीप मैं नहीं जा सकती क्योंकि मैं उस बारे में मैं जानती नहीं, तो वो अलग तरीका है। बाकी लोगों की मैं बात कर रही हूँ कि जो लोग, जिन लोगों के पास ऑप्शन है, जो लोग छोड़ सकते हैं, उन लोगों को ज़रूर छोड़ना चाहिए, सात्विक बनना चाहिए।
ठीक है, तो अ, थोड़ा सा वापस कल्कि भगवान पे आते हैं, जो आपकी एक्सपर्टीज़ है, है ना, उसमें मुझे आप अ, ईशा ये बताइए कि जब युद्ध होगा तो क्या होगा?
जी। जी। हम्म। महाभारत की एक बेला का युद्ध रहता है। वो एक बेला, जैसे दोपहर हो गई, शाम हो गई, रात्रि हो गई, तो एक बेला, एक पहर का युद्ध बचा है।
एक बेला का युद्ध रहता है मतलब? अच्छा। हम्म।
वो युद्ध जो है इस कलयुग में अब इसमें होने वाला है, होगा ज़रूर।
तो मैंने कहीं ऑनलाइन पढ़ा था कि ये जो युद्ध होगा ये छः साल छः महीने कुछ ऐसा चलेगा, जो ऑनलाइन अवेलेबल है इस बारे में।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसके बाद क्या होगा जब युद्ध खत्म हो जाएगा?
धर्म संस्थापना होगी, म्लेच्छ लोग मरेंगे, खत्म होंगे इस ध- पूरी दुनिया से,
अच्छा। सतयुग शुरू हो जाएगा, सब अच्छा हो जाएगा।
सब अच्छा हो जाएगा। सतयुग, आप श्रीमद् भागवत महापुराण पढ़िए, फील लीजिए कि सतयुग किसे कहते हैं।
हम्म। तो bhavishya malika के हिसाब से कैसा होगा सतयुग?
bhavishya malika के हिसाब से एक हजार साल की उम्र हो जाएगी।
अच्छा, लोगों की जो भी जो अ, जो बच जाएंगे उनकी एक हजार साल की उम्र हो जाएगी।
बिल्कुल हो जाएगी। और उसके बाद कोई किसी भी तरीके का रोग नहीं रहेगा, किसी भी तरीके की जो बुरी चीज़ें हैं, बीमारियां हैं, वो नहीं रहेंगी।
ओके। पर मुझे एक बात बताइए, ये सब कुछ एंड हो जाएगा, इसके बाद दोबारा से साइकिल शुरू होगी, मनु दोबारा आएंगे और अम, जो हमारी मानव जाति है।
मनवंतर चेंज होते हैं डेफिनेटली, तो मनु भी दोबारा आएंगे।
जी।
एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है ब्रह्मा जी के बारे में कि सरस्वती जी उनकी पुत्री भी हैं, सरस्वती जी उनकी पत्नी भी हैं।
क्या? जी।
तो ये कंसेप्शन, ये मिथ है।
अच्छा।
ब्रह्मा जितना भी यूनिवर्स है उतने नए ब्रह्मा है, ठीक है।
हाँ वो तो मालूम है।
तो ब्रह्मा जी का पहले जो सरस्वती जी के साथ था, उसके बाद क्या हुआ कि जो ब्रह्मा जी के पुत्र लोग थे उन्होंने ब्रह्मा जी को बहुत कोसा कि आप ऐसा कैसे कर सकते, पुत्री की तरफ इस तरीके से कैसे आपकी दृष्टि हो गई, क्या हो गया।
अपनी पुत्री से शादी कर ली।
तो उसके बाद तब ब्रह्मा जी ने अपने को त्याग दिया था और एक यूनिवर्स में दूसरे ब्रह्मा जी हुए जिनकी पत्नी थी सरस्वती जी।
अच्छा। ओके।
तो इसी तरह नए नए ब्रह्मा जी भी हैं, नए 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 यूनिवर्स भी हैं।
हम्म।
तो ये ही चीज़ मैं यही बताने की कोशिश कर रही हूँ कि चीज़ें दोबारा रिपीट होके आएंगी।
तो ये वाला जो सतयुग है ये कितने टाइम तक चलेगा, और इसमें कल्कि अवतार जो है वो वो पूरे धरती पे राज राज उनका ही होगा?
हाँ जी, उन्हीं का राज होगा धरती पे, सब सनातन हो जाएंगे, पूरा सब जैसे पहले था। पहले की कोई विदेश नहीं था, कोई अमेरिका स्विट्जरलैंड कुछ नहीं था, सब एक हो जाएगा।
हम्म। अच्छा, ऐसा अगर आप ऐसे छोटा छोटा जवाब दोगे तो फिर तो नहीं चलेगा,
इसको और कैसे बताना है आपको?
तो थोड़ा तो एक्सप्लेन करना पड़ेगा।
<laughs> क्या एक्सप्लेन, क्या आप समझ।
मुझे आप थोड़ा सा उसमें बताओ ना कि सतयुग में क्या होगा, कैसे होगा। वो अगर अगर मैं वैसे हमारे पुराणों की और ग्रंथों की मानूं तो सतयुग में दोबारा से क्या कहते हैं फिर बलि होने चाहिए जो है ना, वामन अवतार दोबारा होना चाहिए, या फिर पूरी सृष्टि ही जलमग्न हो जाएगी और उसके बाद दोबारा से विष्णु अवतार की साइकिल शुरू होगी।
हम्म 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 हम्म। खंड प्रलय, खंड प्रलय होगा, खंड प्रलय, जल प्रलय।
हाँ, और वो कितने टाइम बाद होगा?
अम, ये मैं ऐसे गणना नहीं कर सकती हूँ कितने टाइम बाद होगा।
हाँ।
जैसे ही भक्तों का एकत्रीकरण हो जाएगा, आप विजिबल हो जाएगा।
अच्छा। नहीं, पर मुझे एक बात बताओ ना कि ये बहुत सही उस पे वो पहुंच गए हम लोग कि अभी सतयुग शुरू हो जाएगा, पर सतयुग से पहले तो प्रलय आनी है ना।
हम्म। आ रही है ना, आप देख नहीं रहे कितनी हर जगह बाढ़ आ रही है, भूकंप आ रहे हैं। दुबई का हाल अभी आपने देखा था क्या हुआ, जलमग्न हो जाएगी।
पूरी धरती जलमग्न हो जाएगी, तो फिर हम दस हजार साल जी के करेंगे क्या?
क्यों नहीं, जो भक्त होंगे वही बचेंगे, भक्त का कोई बाल बांका नहीं कर पाएगा।
तो
बिल्डिंग हिलती रहेगी, भक्त बच जाएगा।
अच्छा,
जब जल जलमग्न होगा, जब बाढ़ आएगी,
मतलब सृष्टि दोबारा से शुरू नहीं होगी?
वो हाँ दोबारा से शुरू होगी सृष्टि भी।
तो उसके लिए हम सबका मरना जरूरी है ना।
भक्त लोग बचेंगे ना, यही तो बार बार मैं आपको कह रही हूँ। बाढ़ अगर आती है, बाढ़ बाढ़ जब आएगी, बाढ़ जब आएगी, पानी जो है भक्त को छुएगा भी नहीं।
मुझे लॉजिकली समझाओ आप थोड़ा सा। हाँ। नहीं, पर जैसे अगर हम पुराने उसमें माने तो सिर्फ मनु बचे थे, अ, उनको फिर ब्रह्मा जी ने इस- अपना विष्णु जी ने मत्स्य अवतार लेके उनको उनकी बोट को बचाया था और फिर उन्होंने मनु ने और उनकी वाइफ ने दोबारा से सृष्टि को जन्म दिया, मतलब मनुष्य जाति को जन्म दिया।
हम्म हम्म।
हम लोग सब उन्हीं की संतानें बोली जाती हैं, अगर मैं मनुस्मृति भी मानूँ और सब कुछ।
बिल्कुल।
पर अभी आप कह रहे हो कि कल्कि अवतार होंगे, हम लोग दस हज़ार साल जिएंगे और सतयुग शुरू हो जाएगा, लेकिन सतयुग के शुरू में तो मनु अवतार होना चाहिए।
खंड प्रलय होगा, खंड प्रलय और ब्रह्म प्रलय, प्रलय अलग है।
अच्छा।
खंड प्रलय होगा और खंड प्रलय में क्या होता है कि भूकंप आएगा, बाढ़ आएगी, ये सारी चीजें होंगी।
हम्म।
और सिर्फ म्लेच्छों का, म्लेच्छ मैं बार बार इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ग्रंथ में कल्कि अवतार म्लेच्छों को ही विनाश करेंगे, उनका नाश करेंगे।
तो कल्कि अवतार दिखते कैसे हैं?
उसके लिए तो आपको करना पड़ेगा, सत्संग करना पड़ेगा, धारा से जुड़ना पड़ेगा, त्रिकाल संध्या करनी होगी, श्रीमद् भागवत पुराण पढ़ना पड़ेगा।
पर आपने हमें इतना बता दिया कि अवतार अ- अवतार हो चुका है।
ये मैं नहीं, ये मैं नहीं बताऊंगी, ये आप खुद महसूस करेंगे।
अच्छा, तो आप तीनों टाइम अ, पूजा करते हैं?
जी बिल्कुल बिल्कुल। ब्रह्म मुहूर्त में उठती हूँ मैं और त्रिकाल संध्या करती हूँ, चार बजे उठ जाती हूँ मैं।
अच्छा।
और फिर उसके बाद जैसे त्रिकाल संध्या होती है वैसे ही पूरा फॉलो करती हूँ।
तो शायद आप मुझे ज़्यादा तो इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हो, आप थोड़ा सा क्या कहते हैं सीक्रेसी आपने बना रखी है कल्कि अवतार की पर, लेकिन ये बहुत अमेजिंग आप बात आपने मुझे बताई कि वो अवतरित ऑलरेडी हो चुके हैं, कलयुग आ चुका है और कलयुग का अंत हो चुका है।
जी। आप हो चुके हैं, बिल्कुल हो चुके हैं, आ चुका है,
तो लेट्स होप कि अमेजिंग चीज़ें हों आगे और मैं बच जाऊं सतयुग देखने के लिए, मेरी उम्र भी दस हज़ार साल हो जाए थोड़ा।
बिल्कुल बचेंगे, बिल्कुल बचेंगे। जो मैंने आपको बोला वो उसका पालन करेंगे तो बिल्कुल बचेंगे। त्रिकाल संध्या
तो ऐसा कितना कितने टाइम तक करना चाहिए मुझे?
ये लाइफ टाइम।
नहीं नहीं, जो मेरे पुराने पाप है उन, उनको काटने के लिए।
आप त्रिकाल संध्या करना शुरू तो करिए।
ओके, तो आप कविता भी लिखती हैं, मैंने आपने मुझे एक किताब दी है अपनी का, कृष्ण प्रिय एक उन्नत।
हाँ हाँ, ये कविता मेरी बुक पब्लिश हो गई है।
अच्छा।
ये मैं बचपन से ही भगवान के लिए, प्रभु के लिए कविताएं लिखती आ रही हूँ और ये मेरे सौभाग्य की बात है कि ये कविता पुस्तक मैंने पब्लिश करवाई और कल्कि प्रभु को अपने हाथों से दी।
अच्छा। तो आपकी कौन सी फेवरेट कविता है इसके अंदर?
इसके अंदर मेरी एक बहुत ही फेवरेट कविता है, विरह गीत उसका टाइटल है।
अच्छा।
और
और अब तो मिलन हो गया, आप काहे को विरह गीत आपकी फेवरेट है?
अभी कहाँ मिलन हुआ है, अभी मैं जीवित हूँ।
आप तो मिल नहीं, आप तो मिल लिए।
नहीं नहीं, प्रभु के अंदर समाना है, वो प्रॉपर मिलन है।
अच्छा, वो डेथ के बाद ही होगा। तो आप मुझे मुझे दो लाइनें अगर आप हमें सुना सकें आपकी फेवरेट कविता की।
जी बिल्कुल। ये रहा विरह गीत।
जी।
हे कन्हैया तू है कृपालु और दीन दयाला, मुझ पर तेरे प्रेम की बौछार है, मन है बामरा सा जैसे कोई त्योहार है।
ये मन तेरी ओर खींचा चला जाता है, तेरे प्रेम रस में डूब कर विरह गीत लिखने को जी चाहता है। आंखों में अश्रु हैं, हृदय में आस है, तेरे दर्शन की उत्कंठा और मन में तेरी स्मृतियों का वास है। वाणी तेरी मधुर है, बांसुरी की धुन अमृत है, ये अमृत पान मुझको करने दो, खुद में मुझको रमने दो। तुझसे मिलने की तड़प में ये ईशा गोपी बन गई, तुझे याद करते करते मैं विरह गीत लिखती गई।
Very good.
प्रभु को ये पसंद आया होगा, प्रभु ने सोचा होगा बहुत विरह हो गया, अब मुझसे मिल लो।
अच्छा, तो आपने ये कविता उनको सुनाई?
<laughs> तो उन्होंने मुझे ये कविता मैंने उनको नहीं सुनाई है, ये दूसरी सुनाई थी, वो मैंने अभी पब्लिश ही नहीं की, वो सिर्फ प्रभु के लिए थी।
सुनानी चाहिए थी आपको। अच्छा, वो आप किसी और को नहीं देना चाहते।
नहीं, वो किसी
तो is he closer to Krishna और is he closer to Ram? Like, uh, अगर मैं नेचर वाइज या बिकॉज राम तो एकदम, uh, मतलब मर्यादा, मर्यादित थे, वो एक शब्द भी ज़्यादा नहीं बोलते थे शायद, अगर मैं वो शब्द ज़्यादा नहीं बोलना, हमेशा सोच के बोलना किसी को।
हम्म। हम्म।
पर लेकिन कृष्ण जो थे वो बहुत ही नटखट थे, पॉलिटिकल वो भी करते थे, चालाकियाँ भी करते थे।
नटखट, हम्म। जी।
अगर मैं बोलूँ तो बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे कृष्ण, ठीक है, डिप्लोमेटिक थे।
हाँ, डिप्लोमेटिक।
और उन्होंने आई थिंक ये भी था कि भाई वो अच्छाई के लिए थोड़ी सी बुराई भी कर लेते थे, छल, वही जो भी आप बोल सकते हैं उसको।
छल। हाँ।
तो कल्कि जो है वो कृष्ण के ज़्यादा करीब है या राम के?
कल्कि जी बहुत नटखट हैं, उनकी स्माइल तो बहुत बहुत मोह, मोहित करने वाली स्माइल है।
अच्छा, so is closer to Krishna.
मन के भाव पढ़ लेते हैं, मन कोई मतलब जो भी मन की बात है मन में उनको बोल दो, उसका जवाब वो दे देते हैं। और बहुत मासूम हैं, भक्तों के लिए बहुत मासूम, बहुत सरल है, लेकिन जब विनाश की बारी आती है वो नरसिंह अवतार लेंगे।
अच्छा, ओके।
कल्कि जी का जो जन्म हुआ है नरसंहार करने के लिए हुआ है, और नरसंहार करने का मतलब है जितने भी पापी लोग हैं उनका नरसंहार करने के लिए हुआ है।
यार ऐसे बार-बार नरसंहार पापी लोग मेरी तरफ देख के मत बोलो, बहुत डर।
ऐसा कुछ नहीं है, पाप तो हर इंसान ने किया ना, ऐसा कोई नहीं है जिसने पाप ना किया हो।
हाँ। हम्म।
भगवान का नाम लेने से ही पाप खत्म होता है। कलयुग तो बहुत प्यारा है।
अच्छा।
कलयुग कल कलयुग का तो यही है ना कि भगवान का नाम लो तो पाप खत्म होता, तो कलयुग से अच्छा युग तो कोई है ही नहीं।
अच्छा, इसी नोट पे आज का पॉडकास्ट हम लोग यहाँ पे एंड करेंगे।
जी बिल्कुल।
आपने बहुत ही <clears throat> थोड़ी सी डरावनी बातें भी करी और पर लेकिन एक उम्मीद भी दी कि भाई चांस है आपके पास अभी भी बदलने का,
हाँ। बिल्कुल चांस है, बिल्कुल अभी भी समय है, क्योंकि अब अभी क्या होगा ना कि जब बहुत ज्यादा त्राहिमाम त्राहिमाम होने लगेगा ना, रुपए पैसे की कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी।
समय है, छः सात महीने है। अच्छा,
अकाउंट में पड़े पड़े सड़ जाएंगे पैसे, कोई उसका यूज नहीं कर पाएगा। तो धन बल नहीं, धर्म बल चाहिए।
चलिए, तो इसी नोट पे कि भाई सतयुग शुरू होने वाला है, हो गया है, सॉरी सतयुग शुरू हो गया है, इसी नोट पे हम लोग आज का पॉडकास्ट यहाँ ख़त्म करेंगे।
हम्म।
अगर मैंने सवाल जवाब करते हुए कोई ऐसी बातें बोल दी हूँ जो किसी को हर्ट कर सकती हैं तो आई एम रियली सॉरी, पर वो एक जेन्युइन सवाल हैं जो हर एक के मन में होते हैं, मुझे पूछना ज़रूरी था उस टाइम पे। और होपफुली आप लोगों को भी उतना मज़ा आएगा ये पॉडकास्ट देख के, काफ़ी नई नॉलेज आपको मिलेगी। भगवान कल्कि अवतारित हो चुके हैं ऑलरेडी। तो मैं बस यही बोलूँगा यार कि देखते रहो Tarun Sharma show, stay safe, stay healthy, और जय श्री राम, जय श्री कृष्ण और श्री जय श्री माधव।
जय श्री माधव।